हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ काले चने की रेसिपी। बिल्कुल ड्राई और एक एक चने में आपको मसाले नज़र आएंगे और वो भी बहुत ही चटपटा स्वाद में। तो चलिए इस रेसिपी को हम शुरू करते हैं दोस्तों। इसे बनाना बिल्कुल आसान है, आप इसे रमज़ान स्पेशल में बना सकते हैं, आप इसे आठवीं हो या नौवीं हो, आप इसे किसी भी टाइम भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही स्पेशल तरीके से मैं आज और बहुत ही इजी तरीके से आज इसे बनाना मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो गैस पे रखिए एक कढ़ाई और उसमें डालिए ऑयल, दो चम्मच ऑयल डाल दीजिए। आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसमें डालिए हाफ टी स्पून ज़ीरा और कुछ स्पाइसेस ऐड कर देंगे, जैसे कि एक तेज पत्ती है और एक, एक छोटी इलायची है, दो तीन पीस है लौंग। तो ये हो गए और इसमें अब डाल दीजिए। यहाँ पर दो पीस मैंने प्याज लिया है, जिसे पतले पतले स्लाइस में मैंने, लंबे लंबे स्लाइस में मैंने कट कर लिया था। इसे अब इसमें डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें अच्छा सा कलर आने तक इसे हम फ्राई करेंगे, जब तक कि इसमें अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि प्याज का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है, हल्का सा पिंकिश में आ गया है, है ना। तो मैंने यहाँ पर दो पिंच यहाँ पर हींग ऐड कर दिया है, आप पहले भी हींग को ऐड कर दे सकते हैं। हींग का फ्लेवर इसमें ना दोस्तों बहुत ही बढ़िया आता है, ज़रूर से आप ऐड कीजिएगा। और यहाँ पर डाल दीजिए अदरक लहसुन का पेस्ट आधा चम्मच, ज़्यादा नहीं बस। और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसकी भुनाई करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, ड्राई मसाले भी ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो हाफ टी स्पून यहाँ पर डालिए हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून डाल देते हैं यहाँ पर मिर्च पाउडर। तीखा अपने हिसाब से रखिएगा। तो यहाँ पर वन फोर टी स्पून जीरा पाउडर भी ऐड कर दीजिएगा, ज़्यादा नहीं ऐड कीजिएगा। और यहाँ पर हाफ टी स्पून धनिया पाउडर ऐड कर दीजिए और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो चलिए इसे मैंने मिक्स कर लिया है और अच्छे से इसे हमको पकाना है। तो इसके साथ ही में क्या करेंगे, हम टमाटर भी ऐड कर देंगे। तो बड़े साइज़ का अगर टमाटर हो तो एक पीस ले लीजिएगा और अगर छोटे साइज़ का हो तो दो पीस ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। अब साथ ही में ना नमक भी ऐड कर दीजिएगा ताकि टमाटर जो है हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो सके। तो मैंने हाफ टी स्पून यहाँ पर ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसकी भुनाई करेंगे। तो और इससे इसके साथ ही में ना कसूरी मेथी भी ऐड कर देंगे, तो और हरी मिर्च भी ऐड कर देते हैं। तो कसूरी मेथी जो है आधा चम्मच ऐड कर लीजिएगा, दो पीस मैंने हरी मिर्च ऐड कर लिया है। तीखा अपने हिसाब से रखिएगा जितना आपको पसंद हो। तो चलिए मैंने कुछ सेकंड इसे पका लिया है। यहाँ पर देख सकते हैं टमाटर बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। यहाँ पर देखिए एक बॉल मैंने kala chana लिया है जिसे मैंने बॉयल कर लिया था, ठीक है। थोड़ा सा नमक मैंने डाल दिया था और इसे अच्छे से बॉयल कर लिया। तो यहाँ पर देख सकते हैं बॉयल हो चुका है, तो इसमें अब डाल देते हैं। ये मेथड ना बहुत ही इजी है दोस्तों और बहुत ही झटपट से बन जाती है और टेस्ट में तो बिल्कुल लाजवाब है। इसे आप ना रमज़ान स्पेशल में आप ज़रूर से बनाइए, अफ्तार के टाइम बहुत ही मज़ेदार लगेगी ये रेसिपी। तो यहाँ पर इसे चटपटा बनाने के लिए मैं यहाँ पर काला नमक का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं इसे चटपटा बनाने के लिए, ठीक है। और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम जब तक कि इसका पानी अच्छे से सूख नहीं जाता है तब तक इसे हम पका लेते हैं। तो दो से तीन मिनट इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पर इसे हम पकाएंगे। उसके बाद ना फ्रेश धनिया की पत्ती को ऐड कर दीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लग रही हो, ज़रा सा भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। इसमें सब्सक्राइब करने में आपको कुछ भी नहीं जाता है, एक रुपये भी खर्च नहीं होता है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन ज़रूर से क्लिक करिएगा। और यहाँ पर देखिए ये चटपटा सा kala chana बिल्कुल रेडी हो गया है। तो सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो अब चलिए अब हम सर्व भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत अच्छा सा ये ड्राई बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। मैं आपको बिल्कुल सामने से दिखा रही हूँ कि कितना लाजवाब बना है, खाने में बेहद ही टेस्टी लगती है दोस्तों। इस तरीके से आप ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए दोस्तों, आपको देख करके ही अंदाज़ा लग रहा होगा ना कि एक एक चने जो है बिल्कुल मसाले में कोटिंग हो चुके हैं और बिल्कुल लाजवाब है खाने में, बिल्कुल चटपटा स्वाद आने वाला है इस रेसिपी का। तो kala chana जब भी बनाना हो ना तो बस इस तरीके से आप मेरे तरीके से आप एक बार ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा। उसी के बाद ही ना आप खाइए और मुझे कमेंट्स में सेक्शन में ज़रूर से बताइए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर से इसे शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो चलिए हम फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी।